मुलानपूर स्टेडियम चंदिगर के उपर मैच है 13 अपरेल को यहां पर मैच हुआ था पंजाब वर्सेज राजस्तान रोयल्स का उस गेम में पंजाब किंग्स 147 बनाती सबको लग रहा थे यार यह तो 13 चौध और मैच खतम हो जाएगा 152 बना दिया हटमै की गजब की निक्स थे और जैस्वाल नचसा स्टार्ट दिलाए सा उस गेम में 182 बना से पहले 9 विकेट के नुकसान पे चेसिंग टीम 180 बनाती है जो एक रन से टार्गेट से पिछे रह जाती है 144 बना 9 विकेट के नुकसान पे चेसिंग टीम इसको चेस कर जाती है चार बॉल रहते तो अभी दक ये स्वैनी के उपर तीन मैचेस में साइपल में और तीनों गेम्स के नदर ठीक ठाक अच्छा सर्फेस देखने कुमला है एक्सपेक्ट दे लास्ट गेम वो थोड़ा सा ट्रीकी सर्फेस था यूस्ट पिस्टी वाली देट्स वाई गरना आपको 170-180 देखने चाहिए पंजाब किंग्स तीन मैचेस के लिए एक जीती है दो हारी है सेम इस ट्रेंड भी ऐसा ही चला है बैटिंग फरस्ट तीन में से एक मैच जीती है चेस करते हुए दो मैचेस जीते गया है पंजाब किंस होम ग्राउंड ट्रतिव और नौक्यास पासरांस बनने चाहिए और जो लास मैचेस था पंजाब आरार गा 148 यस में बना था उसमें आठ विगेट पेसर दस विगेट पेसर ने निकाला और चाहर विगेट स्विगेट के नाम थे और जो तीन मैचेस वहने साइपियल में इस मैदान के उपपर 33 विगेट निकाला है पेसर ने पहली पारी में 18 दूसरी पारी के अंदर 15 राइट आम पेसर 17 लेफट आम पेसर का 16 विगेट है स्विगेट के निकाला है पहली पारी में 5 दूसरी पारी के अंदर 3 लेख स्विगेट का तीन चैरेमन का दो लेफट आम और तो रोख स्विगेट है इस एपिल में कोई भी एक एक एसा वैन्यू निया जहां पर स्विगेट को मदद मिली हो एक तो ऐसा वैन्यू रोख यार जहां पर स्विगेट पी अच्छी बॉलिंग कर रहे हो हर जगा 200 बन रहे है वो आई पिल में मज़ा नहीं आता सीरिसली कह रहा हूं मैं जब तक आपका ऐसे close games जहां पर spinners भी अच्छा कर रहे हो बैट एंड बॉल का इक्वल बैलेंस हो दोस्वस्ती बन रहे है सबसे बड़ी कहां जा रहा है क्रिकेट नेट बॉलर बना दिया है जो मैचस में बॉलर खेलता है इसे अच्छा बॉलिंग मशीन लेया हो बैटिंग ऐसे ही कर लो जैसे पहले IPL में क्या होता था आपने देखा होगा दस साल पहले हम देखते थे मैचस से पहले बॉलिंग मशीन लगाई जाती थी हाई लाट जे सिक्स का वो कॉम्टिशन चलता था ऐसे खेल लो यार क्या ज़रो था बॉलर को खिलाने की अटाव इनको साइड में अलब अलब अलगी चीजे चल रही है और जो ग्राउंड में हम भी बहुत कुछ होते हैं पाठा विकट बनाके बड़ी आरंस बन रहे हैं मजे मजे जिंदगी में और बल गेंदबा टीशेट के अंदर से रिचुपा रहा है क्या ही कहने बाइसां क्या ही कहने पिछ आफ मुलानपूर पंजाब वर्सेस आरार का जो मैस था तब पिछ यहां पर ऐसी थी और भैतर ट्रैक था सिरिसले का हलकी सी जो पिस थी यह एक एंड में ड्राई थी आप खुद देखें वो तो बोलू आई या ड्राई थी क्योंकि स्लो हो गई थी पीछी मैच जैसे इसे प्रोग्रेस हो रहा था लिविंस्टेन का स्वेल आप भूल नहीं 63-70 और सामने 72 मिटर्स थी और जो पहला मैच पता डे गेम था पंजाब डीसी का तब 64-67 सामने 75 तो अच्छा सर्फिस होता है बड़ी बाउंडरीज है यहां पर भी लॉंग ओल लॉंग ओफ की दरफ तो वेरेशन करके बॉलर सुगेट निगाल सकते हैं और मुलान के उप क्यों है यह देख सकते हैं खुबसूरते ग्राउंड है मुलान पूर का कैसे लगए पीच ट्रूप कमेंट करके बता ना चैनल पी नियुक्त सब्स्ट्राइब को लोग गंट्री बटन दबाद हो किसको जीता रहा आप इस गेम में पल्टन को या फिर पंजाब दे मुंड के इस गेम के इंदर जीतेंगे मुंबई से बहुत फेंटेशी ब्लैट्स में फॉलो करते हैं मैं चाहता हूं पंजाब वाले भी कमेंट करके दिखा दे